रानू मंडल जिनके आवाज के चर्चे हर जगह पर हैं कल तक जो गुमनामी की जिन्दगे जी रही थी वो अब जीरो से हीरो बन चुकी हैं तो वहीं रानू मंडल को लेकर एक बड़ा खुलासा सामने आया है कि रानू मंडल ने डिप्रेशन की वज़े से घर छोड़ा था रानू मंडल के सितारे जैसे बदले हैं वैसे ही उनके परिवार वालों का भी पता धीरे धीरे चलने लगा है हाले में रानु मंडल की मुलाकात उनकी बेटी स्वाती राय से हुई सुत्रो की माने तो रानु की मुलाकात अपने बेटी से 10 सालों के बाद हुई है तो वहीं उनकी बेटी पर ये आरोप लगाए जा रहे हैं कि शोहरत मिलने के बाद वो उनसे मिलने आई है इस पर उनकी बेटी ने बताया कि उनकी मा डिप्रेशन का शिकार रही है तो वही स्वातिराय ने बताया कि पिता के मौत के बाद मा उनके साथ 7-8 साल रही थी इसके बाद वो उनके साथ कमफर्टेवल नहीं थी उन्होंने फिर खुद हे घर छोड़ दिया तब से अब तक हम दोनों का कोई कॉंटेक्ट नहीं हुआ तो वहीं जैसे ही रानू मंडल के सितारे बदले हैं वैसे ही उनके परिवार वालों का भी पता चल रहा है अब रानू मशुहूर हो रही है तो अब रिष्टेदार भी उन्हें याद कर रहे हैं इसे ही कहते हैं रंग बडलती जिन्दगी। वैसे सवाल तो ये भी है कि उनकी बेटी इतने सालों से उनसे दूर क्यों रही? और जब उनकी मा काम्यावी की बुलंदियों पर है तब उन्हें अपनी मा की आदा रही है। तब कहा थी जब उनकी मा रेलवे स्टेशन पर गाना गाकर अपना जीवन यापन कर रही थी अगर ये बात मान भी लिया जाए कि रानू मंडल ने खुद घर छोड़ा था तो क्या एक बेटी होने के नाते बेटी का फर्ज नहीं था कि वो अपनी मा को वापस लाए अब जब वो मशुहूर हो रही है तो उन्हें अपनी मा की आदाई है SPN 9 Newsroom से शुर्दी की डिपोर्ट